तो आप अपने घर में कभी भी अपने बच्चों को बना सकते हो बैसे भी बच्चों को पीजागर बर्गर बहुत ज्यादा पसंद है तो आप इस तरह के बनाके जरूर खिलाईए तो आलू मेंने बोईल कर लिये थे ठंडे भी अच्छे से हो गए तो मैंने इसको बारी थोड़ा सा चावल का आठा तो चावल का आठा इसलिए मिला रही हो इससे बहुत अच्छे क्रंची क्रंची बनती है टिक की तो यहां पर मैंने सिम्ला मिर्च को भी डाल लिया है बारी काटके और आप उसमें कौन फ्लूर भी डाल सकते हो और चावल काटा नहीं डालना च ठौका नहीं है इसमें लाल मिर्ची बीडाल दीए कसमे रिया है एसमें कलर के लिए और घुल्दी पावड़र लाल दी具 तो दोड़ा सा जीरा पावडर फिर में से अच्छे से बनाई लूँगी टिक्कियां बनाने न मुझे बर्गर के लिए इसलिए तो आलू में मिक्स हो गाएं देख सकते हो यह मैं रख लिये हैं मिक्स करके तो यहां पर मैंने कड़ाई रख दिये और अपने हाथ पर लगा लिया, और लगा के, मैं सारी टिक्यां ऐसे इसी बना लोगी, टिक्कियां किनारे किनारे से वैसी होग Recently इस तरह के इससे बनाई के सेये मैं ने बना के फिर हमीं इसको शेक लूगव कि हांप कैसे भी सेख सकते हो, यहां पर हछी खीली थोड़ा यॉयल लिए मैंने, इस तरीके सेख लोंगी particular क्योंकि बनाकर रखनी हें मैंने ये सारी क्योंकि बार बार हाथ थोने पढ़े आगे इस करा में, पहले शारी बनाकर रखनी हें तो पहले गौल रख दिया था तो मैं यहां अच्छे से से लूंगी इनको मैं तो एक साइड से मेरी अच्छी सिख गई है कलर भी देख सकते हो कितना प्यारा कलर आया है न तो दूसरी साइड भी हम इसी तरीके से से लेंगे और आप लोग कौन-कौन बर्गर बनाते हो मुझ को भी सेख लिए मैंने तो यहां पर टिक की बनके मेरी तई आ रहे हैं देख सकते हो तो यहां पर मैंने थोड़ा सा ऑइल डाला उसमें डाला थोड़ा सा बटर बटर डारके हमें जो पनीर है उसको भी फिराई करना है को हुआ हो तो यहां पर में पनीर के स्लाइस बना लिए थे क्योंगा हमें उसमें रखिए टिकी में बर्गार में ऐसलिए कि तो में इनको भी पलोण लेती हूं हलका हलका सेख्णा ज्यादा नहीं सेखना है पनीर को तो तो सिंत जीम्नारे़ी छेक ली थी मैंने acquisition आप Naty देख सकते हो पनीर है इतना सेक लिए आया है मैंने तो यहां बर्गर बनाने की शुरू करती हूं तो पत्ता गोभी के ज़ड़ोत थी पत्ता गोभी के यह परतों उतार लिए मैंने ऐसे निकाल लेते हैं आसानी से निकल लाते हैं और यह मैंने डाल देती हूं मैं इस पर यह पत्ता उसे ही बनते हैं तो इस तरीके से मैंने बनाएं चमत से हम ऐसे फेला लेते हैं सारे पर इस तरीके से आप हाथ से भी फेला सकते हो यहां पर मैंने टिक्की रख दिये एक टमाटर रख दिया है और आप जञदा भी रख सकते हो टमाटर प्याज जो भी रखना चाहते हैं तो लेकिन मैंने यहां पर खीरा रख दिया है प्याज रख दिये प्याज छोटे थे इसलिए दू रख दिये खीरा भी दू रख दिये जैसे आप रखना चाहते हो वैसे रखिएगा से शिवणा मेरे से रखती है और हेल्दी फीजा हेल्दी बर्गर आ रही हुं इहां पर सॉस टाल दीया टमेंटो सॉस हो यहां पर मैंने पनीर की स्लाइस रखती है जो हमने फ्राइक लिए थी वह कि यहां प्रिंजी गिस रही हो मैं आप पर दें वैसा आता है वह भी रख सकते हूं कि यहां पर डाल दिया मैंने थोड़ा सन्नम्क डाल दिया चाट मसाला सूपर अप्षी बह राख मिर्ची भी डाल सकते लेकर मिर्ची नहीं डाल दिया मैंने तीखा पहले से यह थोड़ा यहां पर पत्ता और रख दिया है मैंने यह पत्ता को भी का इस तरीके से तो यह बर्गर हमारा बन के तहियार है देख सकती हो कितना युमी लग घरा है कितना अछ़ा लग रहा है कि अब इस अच्छा supports सबस्द ना कॉमेंट करके मुझे बताना किस-किस ने ट्राइ किया या पत्ते भी सेख सकते हो कि यह कड़ाई में मैंने ऐसे रख दिया था पहले पत्ते नहीं सेख दिया तो मैंने ऐसे पूरा बना के फिर मैंने सेख दिया था इसको उठाने में थोड़ी आसाने से उठाईएगा कि अ कर दो बख़ता, और स्टेमिया थे पलबवने से तो कि अ क्दोम में 1 कि अ नह को झाल झाल